नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि भगवान महाकाल के आशीर्वाद से आप बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब दुश्मन छाती पीट पीट कर रोएंगे, क्योंकि दोस्तों आप सभी को बता दें कि स्वयं महाकाल ने उठा लिया है त्रिशूल। अब आपके जीवन काल के सारे दुश्मनों का विनाश निश्चित है। जी हाँ दोस्तों, आने वाले पांच दिनों का समय आप सभी के लिए छह कार्य संपन्न होकर ही रहेंगे, इनमें कोई भी अड़चन नहीं आने वाली। और दोस्तों जब आप इन छह कार्यों के बारे में सुनेंगे तो दोस्तों खुशी से आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे, घर परिवार के होश उड़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, कुछ ऐसी ही बड़ी घटनाएं होंगी, कुछ ऐसी ही बड़े बातें होंगे जो कि दोस्तों आप सभी के जीवन काल के सबसे अहम बातें हैं, जो कि दोस्तों यह समय सच होने वाले हैं, संपन्न होने वाले हैं और बहुत ही अच्छा माहौल आप सभी के जीवन काल में देने वाले हैं। तो दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होंगे, बहुत ही बड़े सावधानी भी आपको यह समय रखने होंगे, क्योंकि दोस्तों महाकाल के भी अंश होते हैं आपके राशि के लोग। तभी दोस्तों जीवन काल में अगर दुश्मनों से भिड़ जाए तो दोस्तों उन्हें हरा कर ही छोड़ते हैं। अगर कोई कार्य में लग जाए तो दोस्तों वह कार्य को संपन्न करके ही छोड़ते हैं। जिद्दीपन आपके अंदर बहुत ही ज्यादा कूट कूट करके भरा है, भगवान महाकाल का अंश है। तो दोस्तों आने वाले दस दिनों में आपको कौन सी विशेष बातों का ध्यान रखना अत्यंत ही आवश्यक होंगे, कौन कौन सी बड़ी खुशखबरी मिलने वाले हैं, कौन से छह बातें या समय सच होंगे। साथ ही दोस्तों आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, आर्थिक स्थिति, स्वास्थ्य, करियर, बिजनेस, व्यापार में कौन कौन से बड़े बड़े मौके आप सभी को मिलेंगे, कौन कौन सी नई उपलब्धि आपको यह समय महाकाल देने वाले हैं। साथ ही दोस्तों जो ग्रहों की बदलती चाल होगी, आपके जीवन काल में कौन कौन से बड़े बदलाव करेंगे, सभी की जानकारियां बहुत ही गहरी तरीके से ग्रहों के गोचर पर निर्मित है। तो दोस्तों वीडियो को मिस करने की गलती मत करना और दोस्तों शुरू से अंत तक जरूर ही देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों वीडियो के अंत में एक बहुत ही अच्छे उपाय भी दिए गए हैं, जिन्हें मात्र कर लेने से दोस्तों आपका जीवन ही बदल जाएगा, आपके घर में कोई भी संकट समस्या नहीं आएगी। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो ये महाकाल के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय महाकाल। दोस्तों महाकाल का आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। जीवन काल में महाकाल आपके सारे संकटों को हर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण के एक बहुत ही अच्छे ज्ञान से, जो कि दोस्तों आप सभी को कान लगाकर सुनने हैं। दोस्तों ये बातें आप सभी के जीवन काल में बहुत ही ज्यादा लाभकारी साबित होंगे। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं कि कौवा एकमात्र ऐसे पक्षी है जो बाज पर भी चोंच मारने की हिम्मत करता है। वह बाज की पीठ पर बैठता है और उसकी गर्दन पर काटता है, पर बाज जवाब नहीं देता और न ही कौवे से लड़ता है और न ही कौवे पर समय बर्बाद करता है। बस अपनी पंख खोलता है और आसमान में ऊंचा उड़ना शुरू कर देता है।
उड़ान जितनी ऊंची होती है उतना ही मुश्किल होता है सांस लेना, और ऑक्सीजन की कमी के कारण कौवा गिर जाता है। कौवे के साथ अपना समय बर्बाद बंद करो, बस खुद ऊंचाइयों पर चले जाओ, अपने काम में लगे रहो, वे वैसे ही खत्म हो जाएंगे। यानी कि दोस्तों, जो भी आपके जीवन काल में ऐसे दुश्मन हैं जो कि आपको नीचे खींचने का प्रयास करते हैं, दोस्तों उन सभी को इग्नोर करके अपने जीवन काल में अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहिए। दोस्तों एक ना एक दिन जो आपको खींचातानी करते हैं वो आपके लिए तालियां भी बजाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो, समझ में आई है, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि भगवान महाकाल के असीम आशीर्वाद से आने वाले 10 दिनों का समय आप सभी के जीवन काल में कौन-कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं, कौन-कौन सी विशेष सावधानियां आपको यह समय रखने होंगे, कौन-कौन सी बड़ी उपलब्धि मिलेंगे और दोस्तों कौन सी अच्छे बातें हैं जो यह समय संपन्न होकर ही रहेंगे। साथ ही दोस्तों आपको कौन सा एक उपाय करने हैं जिससे दोस्तों आपका जीवन ही बदल जाएगा। आपके घर में कोई भी आर्थिक तंगी है वह जड़ से खत्म हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों आप सभी को बता दें कि शुक्र का गोचर होने से यह समय आप खुद को हर मौके पर सक्रिय अवस्था में पाएंगे, जिससे चलते आपकी काम करने की जो समझ है दोस्तों उनमें निखार आएगा और आप हर कामों को समय से पहले करने का तैयार रहेंगे। जी हाँ दोस्तों।
दोस्तों अब आपका आने वाला समय भगवान भोलेनाथ की कृपा से समय बहुत ही मिश्रित फलदायक रहेगा। आप किसी विशेष लक्ष्य को हासिल करने के लिए प्रयासरत करेंगे और उसमें आप सफल भी होंगे। दिनों में आपके द्वारा कोई लिया गया कोई महत्वपूर्ण निर्णय बेहतर साबित होगा। घर के सदस्यों का सहयोग और सलाह भी आपके लिए लाभदायक रहेगी। दोस्तों आप इन दिनों में बहुत ही व्यस्तम भरे दिनचर्या रहेंगे, पर भोलेनाथ की कृपा से आप कार्य के लिए भी समय निकाल लेंगे और उसमें सफल भी होंगे। अपने दिनचर्या को व्यवस्थित रखें, इससे सभी काम सुचारू रूप से संपन्न होते जाएंगे। आपका सकारात्मक रवैया और संतुलित सोच किसी भी समस्या को सुलझाने में सहायक रहेगी। खास लोगों के संपर्क में रहें और सामाजिक गतिविधियों में भी भाग लें। नई नई जानकारियां मिलेगी। मन मुताबिक कार्यों में समय व्यतीत होने से मानसिक शांति अनुभव होगी। इन दिनों में महिलाओं के लिए भी सुकून भरा वातावरण रहेगा। आपका रहन सहन और बोलचाल का तरीका दूसरों को आपकी तरफ आकर्षित करेगा। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। किसी विपरीत परिस्थितियों में समानता बनाए रखें। पुरानी नकारात्मक बातों को हावी न होने दें। किसी भी काम को जल्दबाजी की बजाय सहज तरीके से पूरा करने का प्रयास करें, आपको अवश्य सफलता मिलेंगे। अगर दोस्तों आपको कहीं निर्णय लेने में दिक्कतें आए तो किसी वरिष्ठ व्यक्ति की सलाह अवश्य लें, निश्चित ही आपको सफलता मिलेंगे। और शांति से परिस्थितियां संभालें। बातचीत करते समय नकारात्मक शब्दों का प्रयोग न करें। व्यवसाय में अपने काम की क्वालिटी को और बेहतर करना जरूरी है। अगर कार्य क्षेत्र की व्यवस्था में कुछ परिवर्तन संबंधी योजना बन रही है तो दोस्तों उन पर तुरंत अमल करें।
प्रॉपर्टी संबंधी व्यवसाय में कोई बड़ी डील हो सकती है। योजना बनाने के साथ साथ उन्हें क्रियान्वित करना भी जरूरी है। ध्यान रखें कि बहुत अधिक सोच विचार करने से भी काम हाथ से भी निकल सकते हैं। ज्यादा अभिमान और खुद को सुपीरियर समझना ठीक नहीं है। समय आपके पक्ष में है। मार्केटिंग संबंधी कार्य को निपटाने के लिए उचित समय है। आपके सभी काम व्यवस्थित रूप से संपन्न होते जाएंगे। किसी छोटी सी बात पर विवाद भी होने की आशंका है। रिस्क प्रवृत्ति के कार्यों में पैसा न लगाएं, वरना नुकसान भी हो सकता है। दोस्तों, इस समय व्यावसायिक स्थिति बेहतर बनी हुई है। निवेश संबंधी गतिविधियों की जानकारी प्राप्त करने में उचित समय लगाएं। इस समय भविष्य की योजनाओं पर पैसा लगाने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। आप जो भी काम में हाथ लगाएंगे दोस्तों, भगवान की कृपा से आपको सफलता ही मिलेगा। यहाँ पर पारिवारिक माहौल में भी आपका सुकून भरा रहेगा। सभी सदस्यों की आपसी तालमेल बेहतर होने से घर में खुशनुमा वातावरण भी रहेगा। पारिवारिक संबंध में मधुरता और तालमेल रहेगा। प्रेम प्रसंगों में एक दूसरे के लिए ईमानदार रहें। परिवारजनों के साथ हास्य फरियास और मनोरंजन में समय व्यतीत होगा। लव पार्टनर के साथ लॉन्ग ड्राइव पर जाने का भी मौका मिल सकता है। तो इन दिनों में भगवान की कृपा से आपकी सभी गृहस्थी बहुत ही अनुकूल है। खर्चों की अधिकता रहेगी, परंतु खर्चे बेहतर कार्यों के लिए होंगे, इसलिए चिंता न करें। आपकी कार्य कुशलता से उम्मीद से ज्यादा लाभ मिलने की संभावना है। पिछले कुछ समय से चल रही अस्त व्यस्त दिनचर्या में भी सकारात्मक बदलाव आएगा। दोस्तों, इस समय अपने कार्य करने की प्रणाली में कुछ बदलाव करने की जरूरत है। दोपहर बाद परिस्थितियां लाभदायक बनी रहेगी। पिछले कुछ समय से चल रही बाधाएं भी दूर होगी। दोस्तों, इन दिनों में आपका सभी दृष्टि से समय बहुत ही अनुकूल है। नकारात्मक परिस्थितियों में परेशान होने की बजाय समस्या का हल निकालने का प्रयास करें, आप सफल भी होंगे। दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के बीच खट्टी मीठी नोकझोंक रहेगी। अविवाहित लोगों के लिए विवाह के योग बन रहे हैं। वैवाहिक संबंध में मधुरता रहेगी। प्रेम संबंध में गलतफहमी की वजह से दूरियां आ सकती है, इसलिए सावधान रहें। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो कब्जियत और गैस की समस्या बढ़ सकती है। खान पान व्यवस्थित रखें, आयुर्वेदिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें।
आइए दोस्तों, इसी के साथ बात करते हैं कि यह समय आपको कौन से उपाय को करना चाहिए। दोस्तों, अगले आठ दिनों के अंदर अब अपने घर में दूध और बेलपत्र एक कटोरी में लेकर दोस्तों अपने छत के ऊपर रख दें या फिर घर से बाहर ऐसे स्थान पर रख दें जहां पर छोटे-छोटे जानवर आते हैं, छोटे-छोटे कीटनाशक आते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसे जगह पर रख दें, वह ग्रहण कर लेंगे। तो दोस्तों, यकीन कीजिए कि आपके जीवन के सबसे बड़े वरदान आपका सफल हो जाएगा। जीवन काल में कल्याणकारी स्थितियां आपको मिलती रहेगी। जी हाँ दोस्तों। दोस्तों, आप बात करें तो आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग ब्लू है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों, भगवान महाकाल का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।